अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। इस वीडियो में VPN के बारे में बात करेंगे। सऊदी अरबिया में जितने भी गैर मुल्की रहते हैं उनके दिमाग में हमेशा एक सवाल रहता है कि VPN का क्या नियम है। VPN use करते हुए पकड़े गए तो कहीं जेल तो नहीं होगी, फ़ाइन तो नहीं लगेगा, या फिर एग्जिट जाने के समय कहीं एयरपोर्ट पे जुर्माना पे तो नहीं करना पड़ेगा। तो इसी के बारे में पूरा डिटेल में समझाने का कोशिश करूँगा, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। देखिए, VPN को गैर मुल्की लोग कब यूज़ करते हैं? जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है, तीन वजह है VPN use करने का। नंबर वन, व्हाट्सअप कॉलिंग के लिए यूज़ करते हैं। नंबर टू, गंदी वीडियो देखने के लिए यूज़ करते हैं। नंबर थ्री, कुछ लोग VPN से नेट चालू करते हैं, नेट चलाते हैं। तो क्या ये तीनों ही इलीगल है सऊदी अरबिया में और इसके लिए फ़ाइन पे करना पड़ सकता है? इसको अच्छे से समझिए। देखिए, VPN होता क्या है इसको भी जान लीजिए। VPN का फुल फॉर्म होता है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। VPN का इस्तेमाल दो तरीके से किया जा सकता है, एक अपना प्राइवेसी को सिक्योर रखने के लिए, दूसरा कोई भी ब्लॉक चीज़ को खोलने के लिए। VPN को चाबी भी बोला जाता है, ये एक डिजिटल की माना जाता है। कोई भी वेबसाइट वगैरह जो बैन है, कोई भी कंट्री में गवर्नमेंट ने अगर बैन करके रखा हुआ है, तो VPN को कनेक्ट करके आप वो वेबसाइट को खोल सकते हो। ये है VPN का खासियत। अब देखिए, सऊदी अरबिया में गंदी वीडियो देखना ये सब मना है, पूरे अरब देश में मना है। गंदी वीडियो देखने के लिए लाखों रियाल तक का आपको फ़ाइन पे करना पड़ सकता है पकड़े जाने पे। और रिसेंटली दुबई गवर्नमेंट ने एक अनाउंसमेंट भी किया कि कोई भी गंदा वीडियो देखता हुआ पकड़ा जाएगा उसे बहुत बड़ा जुर्माना पे करना पड़ेगा। तो देखिए, जो चीज़ मना किया गया हुकूमत के तरफ से, अगर आप उस चीज़ को करोगे तो फिर ये तो जुर्म हुआ ना, ये एक वायलेशन माना जाता है और पकड़े जाने पे इसकी सज़ा दी जाती है। क्या सज़ा होगा वो डिपेंड करेगा आपका क्राइम के ऊपर। तो देखिए, VPN use करके जो लोग गंदी वीडियो देखते हैं, पकड़े जाने पे सज़ा तो ज़रूर होगी। क्या अभी तक किसी को भी हुआ है सऊदी अरब में, किसी को पकड़ के पुलिस ने फ़ाइन किया है या फिर डिपोर्ट किया है? मेरे जानने में अभी तक मैंने ऐसा कोई बंदा को नहीं देखा है। अगर आप लोगों का एक्सपीरियंस में किसी के साथ में हुआ है तो कमेंट करके आप बता सकते हो। अगर बात करें व्हाट्सअप कॉलिंग की, तो मेरे एक्सपीरियंस में अभी तक किसी को भी सज़ा नहीं हुआ है, ना ही पुलिस ने पकड़ा है। अगर आपके एक्सपीरियंस में किसी बंदे को पुलिस ने पकड़ा है, फ़ाइन किया है, डिपोर्ट किया है, जो VPN use करके व्हाट्सअप कॉलिंग करते थे, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। एक बार फिर से मैं दोहरा दे रहा हूँ, व्हाट्सअप कॉलिंग भी बैन है सऊदी अरबिया में, इसके पीछे भी कोई रीज़न होगा। तो जो चीज़ मना है वो करना कानूनन अपराध है। अब बात करते हैं VPN से जो लोग नेट चलाते हैं उनकी।
देखिए, ये चीज़ तो मुझे कुछ साल के बाद में पता चला। स्टार्टिंग में जब मैं सऊदी अरब आया था मुझे पता ही नहीं था कि ऐसा भी होता है। फिर मैंने जब पूछा जो लोग ये सब चीज़ करते हैं उनसे पहले मैं जाना कि आप लोग भाई करते कैसे हो, तो इसके लिए एक स्पेशल सिम चाहिए, एस टी सी, मोबाइली, जेन, क्या क्या सिम है, ये सारा सिम लेना पड़ेगा। वो सिम लेने के बाद वो लोग एक एप्लीकेशन डाउनलोड करने बोलते हैं, एक स्पेशल VPN रहता है, वो VPN डाउनलोड करो, उसके बाद वो सर्वर से कनेक्टेड होता है। इसका मतलब क्या है, वो लोग जो है नेट को हैक करते हैं, हैक करके वो VPN के थ्रू चलवाते हैं आपका मोबाइल का सर्वर से कनेक्ट करके। तो भाई ये तो बहुत बड़ा कानूनन अपराध है। पुलिस अगर पकड़ेगा ना तो डेफिनेटली वो फाइन मारेगा, डिपोर्ट भी करेगा, क्योंकि ये हैकर लोग ऐसा काम कर रहे हैं, हैक करके आपको नेट चलवा रहे हैं। और दूसरा सबसे बड़ा चीज़ क्या है पता है, वो जो भी आप VPN डाउनलोड करोगे वो एक प्राइवेट VPN रहता है, कोई डेवलपर के द्वारा वो बना हुआ रहता है, और वो लोग आपका मोबाइल का सारा चीज़ का एक्सेस लेते हैं। आप देखना अबाउट में जा कर के वो लोग आपका फ़ोटो, मेमोरी, गैलरी, फ़ोन का, नेटवर्क का, हर एक चीज़ के एक्सेस वो लोग लेते हैं आपका मोबाइल का। VPN से नेट चलाने वालों के लिए दो तरह का रिस्क रहता है। एक, जिसका वो नेट यूज़ कर रहा वो कभी भी मिस यूज़ कर सकता आपका डेटा का, कोई भरोसा नहीं है। दूसरा, पुलिस अगर पकड़ेगा तो लोग भी आपसे पूछताछ करेगा। हालांकि मेरे जानने में अभी तक ऐसे बंदों को भी पुलिस ने कभी पकड़ा नहीं है। अगर आपका एक्सपीरियंस है किसी को पकड़ा है तो कमेंट करके आप लोगों को अवेयर कर सकते हो। तो देखिए यही है VPN का हकीकत, और जितना भी अपडेट था मैंने आप लोग को बताया। उम्मीद करूंगा ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। वीडियो को शेयर करके अपने दोस्तों को भी ज़रूर बताइए। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको आगे भी मिलते रहेंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।